Hello traders, welcome back to channel. So जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम आपको XAGUSD और सिल्वर के इंट्राडे टारगेट्स देते हैं। तो आज के जो हमने टारगेट्स दिए थे, सबसे पहले एक बार उनको डिस्कस करते हैं। यहाँ पे देखिए हमने मार्क किए थे दो इंपॉर्टेंट लेवल्स 22.02207 और 22.33 का लेवल। हमने डिस्कस किया था कि जो भी लेवल ब्रेक होगा उस साइड का हमें ट्रेड प्लान करना है। और यहाँ से देख सकते हैं आप, बाई साइड का ट्रेड प्लान हुआ था, यहाँ से एक्टिवेट हुआ था, ये वाला लेवल हमारा ब्रेक हुआ, फर्स्ट TARGET हिट हुआ, सेकंड हिट हुआ, थर्ड, फोर्थ हिट हुआ और उसके बाद भी मार्केट बहुत स्ट्रांगली ऊपर तक गई है। और हमने जो पुराना एक लेवल मार्क कर रखा था हमारा ट्वेंटी थ्री पॉइंट वन सेवन का, उससे रेजिस्टेंस लेकर अभी मार्केट नीचे गिरती हुई नजर आ रही है। तो देखिए ये मोमेंटम कब आया, ये मोमेंटम आया साढ़े छह बजे की कैंडल के अराउंड। और इस टाइम पे बेसिकली जो यूएस है उसका सीपीआई का डाटा आया था जो कि काफी नेगेटिव आ रहा है और उसकी वजह से जो डॉलर इंडेक्स है यहाँ पे हमें स्ट्रॉन्ग गिरावट देखने को मिल रही है। और इसी गिरावट की वजह से ही हमें जो XAGUSD है उसमें अपसाइड का मूव और हमारे सिल्वर में, गोल्ड में अपसाइड का मूव देखने को मिला है। तो डॉलर इंडेक्स काफी कमजोर हो गया, जिसकी वजह से ट्रेडिंग जो है सिल्वर में और गोल्ड में बढ़ गई, क्योंकि लोग, लोगों ने क्या किया, देखिए डॉलर में जैसी गिरावट आती है तो लोगों का पैसा जो है डूबना शुरू हो जाता है, तो वो अपने पैसे को बचाने के लिए क्या करते हैं, डॉलर इंडेक्स में से अपना पैसा निकाल लेते हैं और गोल्ड में और सिल्वर में ट्रांसफर करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से गोल्ड और सिल्वर की जो डिमांड है वो बढ़ जाती है और उसके प्राइसेस भी बढ़ जाते हैं। और इसी रीजन से यहाँ पे गोल्ड और सिल्वर में एक अपमूव यहाँ पर देखने को हमें मिला है। तो ये सारे रीजंस थे गोल्ड और सिल्वर में XAGUSD में अपसाइड के मूव आने के। तो हमारे जो टारगेट्स हैं बहुत सारे अचीव हो गए, सभी टारगेट्स अचीव हुए, उसके बावजूद बावजूद भी मार्केट काफी ऊपर तक गई है। अब सिल्वर पे डिस्कस कर लेते हैं। सिल्वर में भी देखिए सेम ही चीज रही है, हमारा डिसिसिव लेवल था 69,921 का, ये ब्रेक होती ही फर्स्ट सेकंड थर्ड सारे टारगेट सेट हुए हैं। इसके बाद मार्केट ने ब्रेक लिया यहाँ पर, इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ब्रेक कर दिया। देखो ट्रेंड लाइन चल रही थी हमारे वन आवर के चार्ट पे, हमने आपको कहा भी था कि इस ट्रेंड लाइन को मार्क कर लीजिए, ये हमें हेल्प करने वाली है। लेकिन अभी जो है ये ट्रेंड लाइन यहाँ से ब्रेक होती हुई नजर आ चुकी है। लेकिन ये जो ब्रेक आया है ये नॉर्मल डिमांड और सप्लाई की ट्रेडिंग की वजह से नहीं आया है, ये जो ब्रेक आया है ये आया है डाटा की वजह से। तो अभी हम यहाँ से कुछ भी प्लान नहीं कर सकते कि मार्केट अब सेल साइड पे वापस जाएगी या फिर यहाँ से रीटेस्ट लेकर ऊपर की तरफ जाएगी। तो यहाँ से मार्केट किसी भी साइड का मोमेंटम ले सकती है, लेकिन हमें अपने डिसिसिव लेवल्स को यहाँ पे मार्क करना होगा, उसी के बेसिस पर ही हम अपने ट्रेड्स को प्लान करेंगे। सबसे पहले हम लेवल्स फाइंड आउट कर लेते हैं XAGUSD के। मार्केट काफी ऊपर तक जा चुकी है, रेजिस्टेंस लेती हुई नजर आ रही है और अपने जो लेवल्स हैं उसको हम यहाँ पर एक्सटेंड कर लेते हैं। ये जो कुछ लेवल्स हैं हमारे, इनको एक्सटेंड कर लेते हैं हम यहाँ पर। ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको भी एक्सटेंड करेंगे हम। तो ये लेवल्स हैं हमारे पास और ऑलरेडी मार्क्ड है। अपसाइड के लेवल्स भी हम एक्सटेंड कर लेते हैं यहाँ पर।
इसके बाद तो हमें ये जो ट्रेंड लाइन है, रेड वाली लाइन जो है, यही हमें रेजिस्टेंस देना शुरू कर देगी। तो सबसे पहले इस ट्रेंड लाइन को ही डिस्कस कर लेते हैं कि ट्रेंड लाइन कैसी ट्रेंड लाइन है। और ये देखिए आवरली चार्ट पे हमें ट्रेंड लाइन बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही है, लेकिन अगर हम डे के चार्ट पे चलते हैं तो यहाँ पे हमें ट्रेंड देखने को मिल रहा है। इस ट्रेंड को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, ऊपर की तरफ शिफ्ट करेंगे, ये एग्जैक्ट हमारा ट्रेंड लाइन बनेगा। और 15 मिनट्स के चार्ट पे भी चेक कर लेते हैं। 15 मिनट्स के चार्ट पे अगर हमारे पास कोई ट्रेंड बन रहा है तो उसको भी हम इग्नोर नहीं करेंगे। 15 मिनट्स के चार्ट पे एक ट्रेंड बना था, लेकिन वो भी अभी यहाँ पे ब्रेक होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए यहाँ से अगर हम मार्किंग करें तो यहाँ पर हमें एक ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर आ रही है, जिसको ये डाटा के बाद मार्केट ब्रेक कर चुकी है। ठीक है, तो अप मूव यहाँ से एक्सपेक्टेड है। 15 मिनट्स के चार्ट पे भी, 1 आवर के चार्ट पे अगर हम स्विच करते हैं तो ये ट्रेंड लाइन ऑलरेडी ब्रेक हो चुकी है। तो जैसा कि हमने डिस्कस किया, सिल्वर में सेम चीज हमें देखने को मिल रही है XAGUSD में, और अभी मार्केट जो है थोड़ा सा रेजिस्टेंस लेती हुई भी नजर आ रही है। तो अभी हमें किस तरह से प्लान करना है अपना ट्रेड, उसको हम डिस्कस करेंगे। स्ट्रॉन्ग लेवल है हमारा 23.170 का, रेजिस्टेंस लिया है मार्केट ने यहाँ से, और जो हमारा लेवल है 23.11 का, ये भी एक स्ट्रॉन्ग लेवल है। यहाँ से भी मार्केट ने देखिए काफी देर तक मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेती रही है और अभी यहीं से ही मार्केट नीचे की तरफ गिर रही है। बॉडी इसके ऊपर क्लोज नहीं हो पाई है, सिर्फ विक ऊपर तक गई है। अब ऊपर का जो लेवल है 23.16 का, इसको मार्केट ने हिट किया है, लेकिन बॉडी ने ऊपर की तरफ क्लोजिंग नहीं दी है। और यहाँ से आकर मार्केट देखिए पहले भी बहुत बार रेजिस्टेंस लेकर यहाँ पे देख सकते हैं आप नीचे की तरफ गिरी है। तो अभी एग्जैक्टली मार्केट फिर से वही चीज दोहराती हुई नजर आ रही है यहाँ पर। तो अभी हमें किस तरह से ट्रेड प्लान करना होगा, हमारा जो डिसिसिव लेवल है वो रहेगा 23.113 का, यह डिसिसिव लेवल रहेगा। यहाँ से मार्केट नीचे गिर रही है और मोस्ट प्रोबेबली ये जो है अपना 23.01 का TARGET हिट कर देगी। यहाँ से मार्केट ने हिट किया फर्स्ट TARGET, इसको ब्रेक करते ही सेकंड TARGET रहेगा हमारा 22.92 का। इसके बाद नेक्स्ट TARGET रहेगा 22.77 का। ये तीन लेवल्स रहेंगे। उसके बाद जो ये ट्रेंड लाइन है ये हमें सपोर्ट देना शुरू कर देगी, तो इसलिए हमारा जो लास्ट TARGET रहेगा वो हम इस ट्रेंड लाइन तक ही रहेंगे, रखेंगे, क्योंकि इसके नीचे अगर मार्केट जाती है तो श्योरिटी नहीं है कि मार्केट नीचे की तरफ सस्टेन कर पाएगी इस ट्रेंड लाइन के या नहीं कर पाएगी। ठीक है, तो ये हमारा TARGET लास्ट रहेगा 22.77 का, इसको आप मार्क कर लीजिए। और अगर बाई साइड प्लान करना है तो हमें वेट करनी होगी 23.11 के ब्रेक होने की। ये ब्रेक हो जाता है तो हम बाई साइड प्लान करेंगे। फर्स्ट TARGET रहेगा 23.17, सेकंड रहेगा 23.26, थर्ड रहेगा 23.35 और 23.46 का लेवल। तो ये लेवल्स हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे। ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पे। सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो 23.11 के ब्रेक होते ही बाई साइड प्लान करेंगे, अदरवाइज रिवर्सल ले लेती है यहाँ से तो हमें सेल साइड प्लान करना होगा। और अब हम डिस्कस करते हैं सिल्वर को, कि सिल्वर में किस तरह का मूव आ सकता है।
देखिए ट्रेंड लाइन जो है सेम ट्रेंड लाइन है, नीचे की तरफ गिरती हुई नजर आ रही है। एक कैंडल ने हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक जरूर लिया है, लेकिन डाटा की वजह से लिया है। तो अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरना शुरू करती है तो ये ट्रेंड लाइन जो है सबसे पहले सपोर्ट देगी, और अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ से रिटेस्ट करवा पाई मार्केट को, मतलब मार्केट ने इसको रिटेस्ट करके वापस बाउंस बैक किया, तो एक स्ट्रॉन्ग मूव हमें अपसाइड का देखने को मिल सकता है। तो अपने लेवल्स को सबसे पहले हम एक्सटेंड कर लेते हैं। तुम्हारा जो डिसिसिव लेवल रहेगा इस टाइम पर वो रहेगा 71,630 का लेवल। अगर तो ये लेवल ब्रेक हो गया, यानी कि इसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग दे दी, ऑल्दो यहाँ पे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि ये नीचे की तरफ ही क्लोजिंग देगी, वॉल्यूम काफ़ी इंक्रीज हो चुका है और रेड कैंडल भी बन चुकी है, तो अगर यहाँ से नीचे की तरफ क्लोजिंग देगी तो फर्स्ट TARGET रहेगा हमारा 71,274 का। सेकेंड TARGET हमारा रह सकता है 70,990 का। तो ये दो टारगेट्स रहेंगे हमारे सेल साइड के लिए, आप इनको सबसे पहले मार्क कर लीजिए। इसके बाद अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन के अंदर एंटर कर जाती है तो हमारा जो नेक्स्ट TARGET रहेगा वो एक बड़ा TARGET रहेगा, ये रहेगा हमारा 70,540 का। तो तीन टारगेट्स हैं, 71,281, 70,990 का लेवल और 70,533 का लेवल। तो ये लेवल आप मार्क कर लीजिए सेल साइड के लिए। और इनकेस अगर मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ती है, अपसाइड भी जाती है और हमारा जो डिसिसिव लेवल है 71,630 का, ये अगर ब्रेक कर देती है तो हमें बाई साइड प्लान करना होगा। फर्स्ट TARGET रहेगा 71,993, सेकंड रहेगा 72,334, थर्ड रहेगा 72,640 का लेवल। तो ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पे। आ, ये लेवल्स हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए काफ़ी हेल्प कर सकते हैं कल। और इसके अलावा हमें अपनी जो स्ट्रैटेजी है वो बेस करनी होगी आ, हमारे फंडामेंटल्स के ऊपर, क्योंकि फंडामेंटल्स भी मार्केट को बहुत स्ट्रांगली इफेक्ट करते हैं। जिस टाइम पे डाटा नहीं आता है उस टाइम पे आप बिना डरे आप टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पर अपने ट्रेड को कर सकते हैं। लेकिन अगर डाटा आना होता है तो उस टाइम पे आपको थोड़ा सा वेट करना होता है, क्योंकि डाटा टेक्निकल एनालिसिस को कमजोर कर देता है और उसको डिसरिस्पेक्ट करते हुए मार्केट किसी भी साइड का मूव ले सकती है। तो जब डाटा आता है उस टाइम पे टेक्निकल एनालिसिस हमें सिर्फ ये हेल्प कर सकते हैं कि मार्केट कहाँ पर थोड़ा सा रेस्ट ले सकती है, हमें एक लेवल पता चल जाता है। अदरवाइज जो डाटा के टाइम है, डाटा के टाइम पे टेक्निकल एनालिसिस हमें ज़्यादा हेल्प नहीं करती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अभी ये ट्रेंड लाइन बनी हुई थी, डाटा आया, यहाँ पे मार्केट स्लोली स्टेडली मार्केट थोड़ा थोड़ा सा ऊपर की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन डाटा आया तो मार्केट ने बहुत स्ट्रॉन्गली अपसाइड का मूव लिया और ये जो ट्रेंड लाइन है इसको एक ही बारी में तोड़ दिया। और ये टूटने के बाद क्या हुआ है, अभी मार्केट फिर से कमजोर होती हुई नजर आ रही है। यानी कि ये जो मोमेंटम आया है ये डाटा की वजह से आया है, लेकिन अब जो मोमेंटम आया है वो जनरल जो बाइंग और सेलिंग मार्केट में चलती है उसकी वजह से आ रहा है। तो अब हम बात करते हैं फंडामेंटल्स की।
देखिए, इसके अलावा काफ़ी सारा डाटा आ रहा है हमारे पास हमारे पास क्रूड ऑयल का और चाइना का भी डाटा आ रहा है, तो काफ़ी सारे डाटा है, उसको आप मिस मत कीजिएगा। हमारी डाटा एनालिसिस की वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आपको मल्टीपल करेंसी पेयर्स मिल सकते हैं वहाँ से देखने के लिए, जिस पे आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज ये जो डाटा हम डिस्कस कर रहे हैं ये ये डाटा है जो कि डॉलर इंडेक्स पे स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट डाल सकता है। तो फोकस्ड लेवल्स हैं, प्रीवियस लेवल्स हैं, एक्चुअल लेवल्स हमें कल मिलेंगे। सुबह साढ़े पाँच बजे सबसे पहले जापान का डाटा आ रहा है, जीडीपी का डाटा है, नेगेटिविटी एक्सपेक्टेड है। अगर ये डाटा नेगेटिव आया तो यूएसडी जेपीवाई, यूएसडी जेपीवाई यहाँ पे हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। उसके बाद जीबीपी का डाटा आ रहा है, सीपीआई का डाटा है जीबीपी का, ये भी थोड़ा सा कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है, नेगेटिव डाटा लग रहा है यहाँ पर। अगर ऐसा हुआ तो जीबीपी यूएसडी जो है ये करेंसी पेयर जो है ये कमजोर होता हुआ नजर आ सकता है। उसके बाद यूरोप का डाटा है, यहाँ पे पॉजिटिविटी एक्सपेक्टेड है। अगर ये डाटा पॉजिटिव आया, प्रीवियस फिगर से ज्यादा बढ़ाया, तो E U R U S D हमें एक अपमूव दे सकता है और डॉलर इंडेक्स कमजोर हो सकता है, इसमें यूरो करेंसी स्ट्रांग हो जाएगी। उसके ये सारा का सारा जो डाटा है ये सेम टाइम पर आ रहा है, सात बजे के टाइम पर, लेकिन अगर आप नोटिस करें तो ये सारा का सारा जो डाटा है नेगेटिव आ रहा है, यानी प्रीवियस से कमजोर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अगर ये डाटा कमजोर आया, नेगेटिव आया, तो यहाँ पे डी एक्स वाई जो है कमजोर हो, हो जाएगा और इसके ऑपोजिट जो हमारा सिल्वर है, XAGUSD है, ये हमें स्ट्रांग होता हुआ नजर आ सकता है। यानी कि इस टाइम पर डॉलर इंडेक्स अगर कमजोर हुआ तो गोल्ड और सिल्वर मजबूत हो जाएगा, और अगर डॉलर इंडेक्स स्ट्रांग हुआ तो गोल्ड और सिल्वर कमजोर हो जाएगा। तो अपोजिट चलेंगे दोनों के दोनों, और ये टाइम फ्रेम्स आप मार्क कर लीजिए, लेवल्स आपने I guess mark कर ही लिए हैं। और अगर आपने लाइक बटन पे क्लिक नहीं किया तो वो भी लाइक कर दीजिए, वो लाइक बटन भी आपको ट्रेड में हेल्प करेगा। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए, कि सब्सक्राइब करने पर भी आप बहुत सारा प्रॉफिट मार्केट से अर्न कर पाएंगे, क्योंकि तभी ही हमारी जो वीडियोस हैं आप तक टाइमली पहुंच सकती है। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.